सभी मीडिया के साथियों का स्वागत है। साथियों, आज Bharatiya Janata Party के परिवार में और विस्तार हो रहा है और एक बहुत ही महत्वपूर्ण शख्सियत आज Bharatiya Janata Party के साथ जुड़ने जा रही हैं। आप सबका लोगों का परिचय होगा। सरदार इंद्रजीत सिंह जी आज Bharatiya Janata Party की सदस्यता ले रहे हैं। आप भारत के पूर्व राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह जी के पोते हैं और आप रामगढ़िया समाज से हमारे आते हैं और वहाँ समाज के लिए बहुत सारे काम आप कर रहे हैं। आप ऑल विश्वकर्मा रामगढ़िया फाउंडेशन और फिल्म इंडस्ट्री के माध्यम से समाज के उत्थान और विकास के लिए बहुत सारे कार्य कर रहे हैं और इनके पार्टी में आज जुड़ने के इस कार्यक्रम में Bharatiya Janata Party के वरिष्ठ नेता और भारत सरकार में मंत्री हरदीप पुरी जी हम लोगों के मध्य इस अवसर पर, Bharatiya Janata Party के राष्ट्रीय महामंत्री दुष्यंत गौतम जी हम लोगों के मध्य हैं, Bharatiya Janata Party के राष्ट्रीय प्रवक्ता आरपी सिंह जी हम लोगों के मध्य हैं। मैं सबसे पहले हरदीप पुरी जी से आग्रह करूंगा कि वह इंद्रजीत सिंह जी को पार्टी के अंदर शामिल करने के लिए उनको पार्टी की जो सदस्यता की पर्ची है वह दे। दुष्यंत गौतम जी से भी मेरा आग्रह है कि बुके और पार्टी का पटका पहना के उनका पार्टी में स्वागत करें। इस अवसर पर Bharatiya Janata Party के राष्ट्रीय महामंत्री श्री दुष्यंत गौतम जी से मेरा आग्रह है कि वह शब्दों के माध्यम से इंद्रजीत सिंह जी का स्वागत करें पार्टी के अंदर।
हमारे मध्य में उपस्थित आज जिन्होंने Bharatiya Janata Party को ज्वाइन किया है, भारतीय राजनीति का बहुत बड़ा चेहरा और छत्रप परम आदरणीय ज्ञानी जैल सिंह जी के पौत्र इंद्रजीत सिंह का हम स्वागत करते हैं। हमारे मध्य में उपस्थित केंद्र सरकार में वरिष्ठ मंत्री, जिन्होंने अभी देश का गौरव बढ़ाने का भी काम किया है, आदरणीय Narendra Modi जी के नेतृत्व में जिस प्रकार से गुरु ग्रंथ साहब को की प्रतिलिपियों को बाइज्जत काबुल से लाने का काम किया है, ऐसे आदरणीय हरदीप पुरी जी, हमारे वरिष्ठ नेता आदरणीय बलूनी जी, मेरे साथ में राज्यसभा के सांसद आदरणीय रामचंद्र जांगड़ा जी, Bharatiya Janata Party के प्रवक्ता आदरणीय आरपी सिंह जी और उत्तराखंड के सह चुनाव प्रभारी और पंजाब से आए हुए राष्ट्रीय पंजाब के महामंत्री आदरणीय सोढी जी, जीवन जी। मैं निवेदन करूंगा जो जो इनके साथ में सभी ज्वाइन कर रहे हैं, सभी सिख समुदाय के लोग जरा पीछे आ जाएंगे ना, आ जाएगा शाबाश। जो जो सारा समूह ज्यादा नहीं आएंगे सीमा। बंधु, जैसे मैंने अभी आपको परिचय कराया है कि आज आदरणीय Narendra Modi जी के नेतृत्व में पूरे देश के अंदर और विश्व के अंदर जो हमारा सभी ने विश्वास व्यक्त किया है और खासकर पंजाब के अंदर कि वहां पर जिस प्रकार की राजनीति हो रही है, वहां जिस प्रकार से गुरु ग्रंथ साहब का अपमान करने वालों को सजा देने का लक्ष्य रखकर लोग सरकार में आए थे, लेकिन ऐसा ना कर कर आज उनका विश्वास Narendra Modi जी के प्रति बढ़ा है, क्योंकि 84 के दंगों को अगर कोई सजा दिलाने वाला है तो आदरणीय Narendra Modi जी हैं, और जिसने गुरु ग्रंथ साहब का अपमान किया है उनको भी सजा दिलाने के लिए संकल्पित भी हैं और वहां की जनता भी आशावान है। एक ही नहीं, अनेकों अनेक कार्य के द्वारा हमने पंजाब की जनता का दिल जीता है और दिल हमने कोई वोट के खातिर नहीं, एक समाज की एकजुटता और मजबूती के कारण जीता है। चाहे वह काली सूची हटाने की बात रही हो, चाहे वह बेअदबी के साथ साथ 84 के दंगों के साथ साथ आज जिस प्रकार से वह नशाखोरी हो रही है, करतारपुर कैरिडोर की बात हो, अनेकों अनेक स्थानों पर हमने देखा है कि हम हमारे सेवा ही संगठन के माध्यम से हमने जनता के दिल में जगह बनाई है और उसी का परिणाम है आज पंजाब के अंदर अधिकतर समुदाय जनता, आम जनता, आम पब्लिक है जो Bharatiya Janata Party के साथ लगातार जुड़ रही है, जिसका परिणाम है आज इंद्रजीत सिंह जी के साथ में अनेकों अनेक भारी बहुमत के साथ, भारी संख्या के साथ में लोग हमारे साथ जुड़े हैं। मैं उनका हार्दिक अभिनंदन करता हूं और धन्यवाद करता हूं।
आप सब लोग से आग्रह है, आप लोग अपना स्थान लीजिए, बैठ सकते हैं पीछे। मेरा निवेदन है हरदीप पुरी जी से कि वे भी उनका इंद्रजीत सिंह जी का स्वागत करें।
Sardar Inderjit Singh ji, आपका आज विश्व भर में सबसे बड़े राजनीतिक दल में ही नहीं पर हमारी परिवार में हार्दिक स्वागत है। ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ, ਦਿਲੋਂ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ। ਇਸ ਲਈ ਉਹਦੇ ਕਈ ਕਾਰਨ ਨੇ। ਇੱਕ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿੰਨਾ ਪੁਰਾਣਾ ਹੈਗਾ। ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਿਵਿਲੇਜ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਸੀਗੇ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਬਣੇ, ਉਸ ਵਕਤ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਸਰਦਾਰ ਇੰਦਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿੰਦਰਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ Bharatiya Janata Party 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਹੋ, ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਚੈਲੰਜਸ ਹੈਗੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਾਕੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਈ ਏਰੀਆਜ਼ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨੇ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸਟਰੈਂਥ ਮਿਲੇਗੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣ ਨਾਲ ਕਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਦੀਆਂ उनकी योजनाएं हैं जो पंजाब में पंजाब सरकार ने नहीं लागू की हैं, मैं उनको गिनवा सकता हूं आपको। देश भर में प्रधानमंत्री आवास योजना, आयुष्मान भारत और ऐसी योजनाएं हैं, समझ नहीं आता क्यों नहीं पंजाब सरकार इनको लागू करती। और दूसरी बात, इस समय पंजाब की जो हुकूमत है वो आपस में उनके जो डिफरेंसेस हैं, पर्सनालिटी क्लैश है, तो मैं समझता हूं आप जैसे लोग हमारे साथ जुड़ेंगे, आपके साथ जो बाकी हमारे भाई लोग आए हैं उनका भी मैं दिल से स्वागत करना चाहता हूं। और मैं चाहता हूं, आज तो हमारे पास समय कम है, पर अभी शेखावत जी के साथ बैठ के, मीनाक्षी जी के साथ मैं सह प्रभारी हूं, दुष्यंत गौतम जी के नेतृत्व में हम सारे इकट्ठा होके लंबी चर्चा करके क्या हमें आगे पंजाब में काम करना है उसके बारे हम आपकी गाइडेंस भी लेंगे और आज जो भाई लोग हमारे साथ जुड़े हैं उनके साथ बैठ के हम काम भी करेंगे। बहुत बहुत स्वागत आपका। क्योंकि समय कम है इसलिए मैं और नहीं कहना चाहूंगा, पर अब मैं समझता हूं आरपी सिंह जी और हम अलग आपके साथ एक सेशन करके हम आगे कुछ बातें करेंगे।
आप ही बोलो।
Thank you.
मेरा आग्रह है सरदार इंद्रजीत सिंह जी से कि यहाँ जो मीडिया के साथी बैठे हैं उनको संबोधित करें।
सबसे पहले तो मैं अपने गुरु विश्वकर्मा भगवान जी को प्रणाम करता हूं और उसके बाद मेरे साथी बैठे हैं जो पंजाब से आए हैं, दिल्ली से भी जितने मेरे पंजाबी भाई हैं वो मेरी फतेह कबूल करें। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी का। आज बहुत टाइम के बाद जो मेरे दादाजी ज्ञानी जैल सिंह जी थे, उनकी मनोकामना आज पूरी हुई है, क्योंकि जिस तरीके से कांग्रेस ने उनके साथ सलूक किया, उनका दिल दुखा, जबकि उनकी जितनी वफादारी थी उसका सिला क्या दिया, ये आप सब लोग जानते हैं। और जब मैं आपको पहले बताना चाहता हूं कि मैं वही इंद्रजीत सिंह बब्बू हूं जो फिल्मों में चला गया था। उस टाइम भी काफ़ी पेपरों में आया था। तो मुझे जब भी मैं अपना कैरियर बना ही रहा था कि उन्होंने मुझे यहाँ पे बुलाया राजनीति में लाने के लिए, और स्पेशली उन्होंने उस टाइम पे जब वो राष्ट्रपति से हट गए थे तो 4 सर्कुलर रोड में बैठे हुए थे, उन्होंने मुझे अटल बिहारी वाजपेयी जी से फ़ोन करके उनसे मिलने के लिए कहा, तो जाके मिल के आ, उनसे आशीर्वाद लेके आ।
आडवाणी जी से आशीर्वाद दिलवाया मुझे। और आपको याद होगा, कोई प्रेस वाले भाई मेरे पुराने, अगर जब मदन लाल खुराना जी यहाँ पे दिल्ली के अंदर चीफ मिनिस्टर बने थे, तब हमने बहुत रैलियां की। मैंने BJP तब ज्वाइन नहीं की थी, उनकी पर ज्ञानी जी की एक तमन्ना थी कि इसमें पार्टी में ना जाकर मैं BJP में जाऊं। अभी मेरा वो कह रहे थे, मुझे तैयार कर रहे थे, एक्सीडेंट होके या एक्सीडेंट करवाया गया, ये बाद में बात करेंगे, तो इस दुनिया से चले गए। तो मैं भी फिर उसके बाद कोई गाइड करने वाला नहीं था, फिर मैं पंजाब में चला गया। ये 3-4 साल से मैं समाज की सेवा कर रहा हूं, अपने समाज को, विश्वकर्मा समाज को इकट्ठा कर रहा हूं। और ऑलमोस्ट ऑल ओवर इंडिया घूमने के बाद काफ़ी हद तक मैं इसमें कामयाब भी हुआ हूं। और उसी दरमियान जो तमन्ना मैंने आपको बोली थी कि ज्ञानी जी की तमन्ना थी, और मैं स्पेशली अपने बड़े भाई रामचंद्र जांगड़ जी का मैं धन्यवाद करना चाहता हूं, जिनके सहयोग से आज मैं यहां बैठा हूं। और पुरी जी के साथ तो छोटा बच्चा भी हूं, उनका गोदी में खेला हूं, क्योंकि हम जब आते थे, होम मिनिस्टर थे, तो हम पाँव छू के इनसे आशीर्वाद भी लेते थे, बहुत छोटे थे तब। और स्पेशली मैं गौतम जी का भी धन्यवाद करता हूं कि आज वो जो उनकी तमन्ना थी ज्ञानी जी की, वो पूरी कर रहे हैं और मैं BJP में शामिल हुआ हूं। और यहाँ पे एक वादा करता हूं आपसे और सभी नड्डा जी का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि उनसे लास्ट में जब दिल्ली आया था उनसे मुलाकात हुई, तो उन्होंने मुझे कहा था क्या करते हो, तो मैंने कहा जी ऐसे काम करता हूं, मैं समाज की सेवा करता हूं। उन्होंने कहा हमारी पार्टी में आइए, तो मैंने बड़ा दिल से अंदर खुशी हुई। तो आज मैं इतना खुश हूं कि मैंने एक जो मुकाम था उनका तमन्ना थी वो पूरी हो गई है। और जो पार्टी मेरी ड्यूटी लगाएगी, जहां पे ड्यूटी लगाएगी, वैसा ही मैं उसका पूरा उसको उतरने की कोशिश करूंगा। इसी के साथ जय विश्वकर्मा।
आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
नड्डा जी
बाद में करेंगे।
आ जाओ आ जाओ आ जाओ बाहर।
ये इनको 8 लोगों को लेके चलना उनका भी नड्डा जी अभी जल्दी से
ठीक ठीक,
इन्हीं 8 लोगों को, ज़्यादा नहीं जा पाएंगे।
अच्छा ठीक।